जी, इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि Multilayer Perceptrons हम कैसे बना सकते हैं यूजिंग python की लाइब्रेरी कॉल्ड TensorFlow। हम TensorFlow पे बात कर रहे हैं, आप पिछले लेक्चर ज़रूर देखिएगा TensorFlow के बारे में जितना भी हमने पढ़ा अभी तक और deep learning के जितने भी हमने लेक्चर्स देखे हैं। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ, डायरेक्टली मूव इन करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास 8 deep learning with TensorFlow GitHub की रेपोजिटरी है अवेलेबल, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिला हुआ है। 2 हमारे पास Multilayer Perceptron यानी कि mlp.ipynb ये नोटबुक हमारे पास बनी है। Multilayer Perceptron क्या होता है, इसके ऊपर हमने अच्छी खासी गुफ्तगू पहले से ही कर ली हुई है, so I won't go into details। तो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ इसका, ये हमारे पास बेसिकली जो GitHub Copilot बता रहा है उसी को मैंने यहाँ पे लिख दिया है। So you have to confirm कि ये राइट है कि रॉन्ग है, इस वजह से मैं इसकी डिटेल में अभी नहीं जाता। क्यों? क्योंकि हमने इस पर अच्छा खासा लेक्चर देख लिया। ठीक है, मैं इसको बोल्ड कर देता हूँ थोड़ा सा। बोल्ड करने के बाद यहाँ पे आते हैं। सबसे पहले तो आपने कर्नल साहब अपने सेलेक्ट करने हैं TensorFlow वाले, मैंने भी कर लिया उन्हें। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, import TensorFlow as TF from scikit-learn dot model selection train test split, standard scaler ले आए, import pandas as PD और SNS ले आए। हमने यहाँ पे अब टिप्स का डेटा लेके आए हैं, तो थोड़ा सा डिफरेंट हो ना, टाइटैनिक के डेटा पे थोड़ी ना काम करी जाना है, हम टिप्स के डेटा पे आते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता हम एडवांस डेटा सेट पे भी जाएंगे। हमने क्या किया, प्री प्रोसेसिंग स्टार्ट की। हमारे जितने भी टिप्स के अंदर हमारे पास डेटा सेट थे, हमने क्या किया, उन्हें डमी वेरिएबल्स के अंदर कन्वर्ट कर लिया। ठीक है, और डमी वेरिएबल्स के अंदर टिप्स के डेटा सेट को हमने कन्वर्ट कर लिया ताकि हमारे पास जितने भी वेरिएबल्स हैं उनको उनकी इनकोडिंग हो जाए। यहाँ पे हमने क्या किया, टिप को एक्स से निकाल दिया, बाकी सारे के सारे एक्स में रख लिए, यानी कि फीचर्स एंड टारगेट हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए। यहाँ पे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हमने किया 80-20 की रेशो के साथ, ये आपको पता है, इस पर मैं ज़्यादा बहस नहीं करता। And just we will move ahead directly ताकि आपको पता हो कि ये काम जो है ये आपके पास ऑलरेडी हम कर चुके हैं। ठीक है, फिर हमने स्टैंडर्ड स्केलर बुलाया, एक्स ट्रेन और एक्स टेस्ट, इन दोनों को हमने स्केल कर दिया, फीचर भी और टारगेट भी स्केल कर दिया। It's totally up to you if you want to do that, otherwise it's actually you have to think about it कि आपको स्टैंडर्ड स्केलर यूज़ करना चाहिए कि नहीं। I am just using it to show you कि यूज़ कर सकते हैं, क्यों, कब, कैसे करना है, इसके बारे में हमने अच्छी खासी गुफ्तगू की है। I am not going into details of those things. Build करना है हमने मॉडल को, तो आप क्या कर सकते हैं, बजाय इसके कि इनपुट लेयर डिफाइन करें फिर आउटपुट लेयर डिफाइन करें, आप मॉडल डायरेक्टली बिल्ड कर सकते हैं और यहाँ पे लेयर्स को कंपाइल कर सकते हैं। सॉरी, यहाँ पे लेयर्स को कंपाइल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ये लेयर शेप आपको दिखा देता हूँ।
तो हमने क्या करना है, ये जनाबे वाला tf.keras.models.sequential, यानी कि डायरेक्टली सिक्वेंशियल बुलाई और लिस्ट के अंदर, ये आप लिस्ट देख रहे हैं, इस लिस्ट के अंदर हमने क्या बताया, tf.keras.dense 64 मैंने यहाँ पे लिख दिया, एक्टिवेशन फंक्शन रेलू, और मैंने इनपुट शेप बता दी जो एक्स ट्रेन की शेप 1 है। ये वही चीज़ है जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताई थी, ठीक है। तो ये इनपुट शेप कितनी लेनी है, ये इतनी लेनी है, ठीक है। ये होगी हमारी इनपुट लेयर, ये इतनी लेयर जो है हमारी इनपुट होगी। फिर हमारे पास अगली आएगी हिडन लेयर, क्योंकि Multilayer Perceptron है इस वजह से हिडन लेयर में हम यूज़ करेंगे, और 64 के बाद यहाँ पे 32 रखेंगे। Usually you go on less जो आपके पास आउटपुट है उसकी तरफ आप जाते हैं, यानी कि टोटल 64 की आपके पास आउटपुट थी पहले, अब उसकी 32 आउटपुट्स होंगे, यानी कि 32 कनेक्शंस होंगे from input layer, from hidden layer to output layer, ठीक है। यानी कि 32 कनेक्शन यहाँ से हिडन से आउटपुट की तरफ होंगे, 64 कनेक्शन होंगे इनपुट से हिडन लेयर की तरफ, ठीक है। सो ये कनेक्शन है जो ये लेयर आउटपुट कर रही है, और ये है जो आपके पास टोटल इनपुट डेटा है। तो हर लेयर को इनपुट कनेक्शन भी चाहिए और आउटपुट भी। इस लेयर का इनपुट कनेक्शन ये है, जितने भी आपके वेरिएबल्स हैं, उससे फिर 64 वेट्स एंड बाइसेस निकलते हैं, फिर उससे आगे 32 निकलेंगे और एट the end आपके पास 1 आएगा। क्यों? क्योंकि आप रिग्रेशन की लेयर को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि आप रिग्रेशन का टास्क कर रहे हैं। पिछले में हमने बाइनरी क्लासिफिकेशन किया था, तो हमने input layer, hidden layer and output layer यहाँ पे बना दी, सही है। तो इनपुट लेयर के अंदर एक्टिवेशन फंक्शन रेलू हमने रखा, यहाँ पे एक्टिवेशन फंक्शन फिर रेलू रख दिया, और आउटपुट लेयर में कोई एक्टिवेशन फंक्शन नहीं है। रीज़न क्या है? रीज़न आपको इंशाल्लाह जब एक्टिवेशन फंक्शन का मैं बताऊंगा डेफिनेशन और लेक्चर, तो उसमें आपको ये सारी की सारी रीजंस क्लियर हो जाएंगी। मेनली ये है कि आप एक्टिवेशन फंक्शन हमेशा तब ही यूज़ करते हैं जब आपने लीनियर से नॉन लीनियर की तरफ मूव करना होता है, यानी कि आपने लीनियर यानी कि रिग्रेशन की वैल्यूज़ को प्रोबेबिलिटी के अंदर कन्वर्ट करके कोई प्रोबेबिलिटी की वैल्यू की बेस पे क्लासिफिकेशन करनी होती है। रिग्रेशन के लिए आप या तो कोई एक्टिवेशन फंक्शन नहीं यूज़ करते, अदरवाइज आप लीनियर यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे एक्टिवेशन लिखूँ linear, so I can use that one as well, linear activation function. But अगर आप लीनियर नहीं भी लिखते तो लीनियर का मकसद ही ये है कि जो पिछली वाली वैल्यू है उसको एज it is ये आगे जो है वो ट्रांसफ़र कर रहा है, ठीक है जी। यहाँ तक क्लियर हो गया। ये तीन लेयर्स, हमने तीन लेयर्स वाला Multilayer Perceptron बनाया, input layer, hidden layer and output layer, ठीक है। अब हमने क्या किया, यहाँ पे कंबाइन कर लिया। ऑब्वियसली क्योंकि रिग्रेशन की प्रॉब्लम है तो हमारे पास एडम ऑप्टिमाइजर है और लॉस फंक्शन हमारे पास मीन स्क्वायर्ड एरर है, ठीक है। और यहाँ पे आप चेक करें, ये मीन स्क्वायर्ड एरर बेसिकली क्या है, ये आपका लॉस कितना हो रहा है, एडम उसको ऑप्टिमाइज करेगा। अगर हमने इसको रिग्रेशन की बजाय क्लासिफिकेशन करनी होती तो हम यहाँ पे एक और मैट्रिक लेके आते जो एक्यूरेसी का था।
तो यहाँ पे तो मैटर नहीं ना करता, क्यों? क्योंकि जितना हमारा मीन स्क्वायर्ड एरर है इसका मतलब है ट्रू से कितना फ़र्क है, वो सारे के सारा लॉस ही है बेसिकली, ठीक है। सो लॉस एंड ऑप्टिमाइज़र यहाँ पे आ गया। अगर आप चाहें तो यहाँ पे डिफरेंट किस्म के मैट्रिक्स भी रख सकते हैं सेपरेटली, जिसको मीन एब्सोल्यूट एरर भी बोला जाता है, या कोई और आप और मैट्रिक भी यहाँ पे लेके आ सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे MAE रख लिया यहाँ पे, let's see if it works और not. सो यहाँ पे वही चीज़ सारी की सारी, model dot fit X train Y train epochs 100 batch size 32 और यहाँ पे वर्बोस 1 कर दी। और एवेल्युएट कैसे किया, evaluate in the model using mean squared error. तो मैंने model dot evaluate X test Y test verbose इसकी 0 रख दी और लॉस को यहाँ पे प्रिंट कर दिया। या आप यहाँ पे प्रिंट भी कर सकते हैं, प्रिंट मीन स्क्वेयर्ड एरर और यहाँ पे लॉस का 0, ठीक है। सो हम इस तरीके से भी इसको प्रिंट कर सकते हैं, जिसके बाद हमारे पास जो है वो फाइनल जो मीन स्क्वेयर्ड एरर है वो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगी। मैं इसको रन करता हूँ, ये मैंने रन किया एंड it's actually running. अगर आप चेक करें तो आपके पास ये जनाबे वाला ईपॉक्स चल रहे हैं धड़ाधड़, और ये स्पीड के साथ इस वजह से चल रहे हैं because we are having a good machine here. तो आप देख सकते हैं कि मीन एब्सोल्यूट एरर भी है और लॉस भी है। लॉस यहाँ पे लिटरली हमारा मीन स्क्वेयर्ड एरर है। क्यों? क्योंकि हमने डिफाइन किया था। अगर आप ये वाली कमांड यहाँ से रिमूव कर देते हैं, समथिंग लाइक this, मैं इसको अगर ऐसे करूँ, इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, let's see, comment out कर दिया मीन एब्सोल्यूट एरर को, और यहाँ पे मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। You will see कि आफ्टर 100 ईपॉक्स हमारे पास जो वैल्यू आएगी ये हमारे पास सिर्फ लॉस की आ रही है, ठीक है। और लॉस की वैल्यू की बेस पे हमारे पास सब कुछ आ रहा है, और ऑब्वियसली हमारे पास एरर भी आ रही है because I use this thing. मैं ये मैट्रिक को ऐसे ही लिख देता हूँ, इसको रन करते हैं तो हमारे पास मीन एब्सोल्यूट एरर भी आ गई और लॉस फंक्शन भी आ गया जो मीन स्क्वेयर्ड एरर है। तो एब्सोल्यूट एरर ये है और मीन स्क्वेयर्ड एरर ये है हमारे पास। तो हमारा काम क्या हो रहा है, अगर आप गौर करें, मैं दोबारा से ऊपर वाले को सभी को रन करता हूँ and then I run this one. अगर आप गौर करें 3.05 थी हमारे पास मीन एब्सोल्यूट एरर और 11 थी हमारे पास मीन स्क्वेयर्ड एरर जो हमारा लॉस फंक्शन है। अब ये दोनों कम होंगी एंड you can see कि एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पे ये दोनों बिल्कुल ही कम हो जाएंगी, ठीक है। So you can have a look के 0.79 यहाँ पे हमारे पास फाइनल है और यहाँ पे 1.1436 है। स्टार्ट अगर देखें तो 0.79 और 3.05 में अच्छा खासा फ़र्क है, बल्कि 3.31 में। तो ये हमारी स्टार्टिंग आर्बिट्रेरी यानी कि रैंडम एरर्स थी, और एट the and जब हम ट्रेन करते गए करते गए करते गए तो हमारे पास यहाँ पे एरर की मिकदार जो है वो कम होगी। At the end mean squared error हमारे पास 0.82 है जो टेस्टिंग की है, which is quite reasonable I would say, ठीक है। सो आप इस तरीके से मीन स्क्वायर्ड एरर और रूट मीन स्क्वायर्ड एरर की बेस पे, सॉरी मीन एब्सोल्यूट एरर की बेस पे अपना मॉडल ट्रेन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने मॉडल ट्रेन कर लिया। अब इसके अलावा आप और भी काम कर सकते हैं and you can do a lot of other things, जिनमें आप एक ही गो के अंदर भी पूरे का पूरा मॉडल बिल्ड कर सकते हैं और उनको प्रिंट भी कर सकते हैं। अब वही काम मैं करने वाला हूँ। यहाँ पे हम क्या करते हैं, मॉडल को बिल्ड करते हैं। बिल्ड करने के बाद मॉडल को यहाँ पे डिफाइन कर दिया हमने, जो ऊपर काम किया वो सेम यहाँ पे। फिर हम यहाँ पे मॉडल को करते हैं कंपाइल। हम अब क्या करेंगे, जब मॉडल को ट्रेन करना है ना, उसको एक हिस्ट्री के ऑब्जेक्ट में सेव कर लेना है। हिस्ट्री के ऑब्जेक्ट में जब आप सेव कर लेंगे ना, तो you can actually plot के कितने ईपॉक्स पे कितना लॉस था और कितनी एरर के चांसेस थे, ठीक है। Let's see, मैं यहाँ पे उसी चीज़ को यूज़ कर रहा हूँ। आप अगर चेक करें तो ये मेरे पास हिस्ट्री के अंदर लॉस भी है और वैलिडेशन लॉस भी है। ट्रेनिंग लॉस और वैलिडेशन लॉस दोनों आ गए हमारे पास। और ये हमारे पास मॉडल का लॉस है हर ईपॉक की बेस पे। हमने ट्रेनिंग भी लिख दिया और वैलिडेशन भी लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। वैलिडेशन क्या होता है कि आप थोड़ा सा डेटा ट्रेनिंग के दौरान ही बचा के रख लेते हैं जो आपको वैलिडेट करने के लिए हेल्प आउट करता है। एंड एट the end आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। मैं अगर इसको प्रिंट करूँ, now you can have a look. Basically it will take some time, क्योंकि ज़ाहिर बात है आपका जितने भी ईपॉक्स है सारे के सारे रन करेंगे दोबारा से। और मैंने यहाँ पे 100 ईपॉक्स रन किए and now you can have a look कि ये ग्राफ जो है आपको शो बताता है कि ये हमारा ट्रेनिंग लॉस है और ये हमारे पास वैलिडेशन लॉस है, ठीक है। हर ईपॉक्स पे 0 से 20 तक ये ग्रेजुअली डिक्रीज होता है। जहाँ पे कोनी बन रही है, एल्बो की नुक्कड़ बन रही है, इसका मतलब है इससे आगे कोई इतनी ख़ास चेंज नहीं आई। तो we can use only 20 to 30 epochs to train this model, बाकी अगले ईपॉक्स का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। And these two curves you can draw by using history object, और जहाँ पे आप मॉडल डॉट फिट को आप यूटिलाइज कर सकते हैं। So that's how you can actually build कि आप अपने मॉडल की लॉस एंड एक्यूरेसी दोनों चीज़ों को, अगर क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम है, दोनों चीज़ों को आप इस तरीके से प्रिंट कर सकते हैं। And then you can have a look कि ये किस तरीके से काम करती है। सो ये ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन लॉस आपके पास दोनों आ गए हैं। अब आपकी एक छोटी सी असाइनमेंट ये है कि आपने ये देखना है वैलिडेशन लॉस क्या होता है, वैलिडेशन क्या होती है। सो तीन किस्म के डेटा होते हैं, ट्रेनिंग, टेस्टिंग एंड वैलिडेशन। आपने वैलिडेशन देखना है कि ये क्या चीज़ है। ये असाइनमेंट है, यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, what is a validation set और वैलिडेशन लॉस। तो ये आपकी छोटी सी असाइनमेंट है, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ ताकि आपको याद रहे, और इस तरीके से आप प्लॉट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा।
अब अगर आपको ये क्लियर हो गया है कि आप किस तरीके से रिग्रेशन की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करते हैं और Multilayer Perceptron कैसे बना सकते हैं, मैंने सिर्फ एक हिडन लेयर के साथ आपको बना के दिखाया, एंड कैसे प्लॉट की जाती है अगर आपके पास कोई भी लॉस होता है। तो आपने क्या करना है, जो नोटबुक 1 है 01 जो मैंने पिछले लेक्चर के अंदर आपको बताई थी, अगर आपके पास वो लेक्चर नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने 6 माह के कोर्स का लिंक दिया हुआ है। आज 2 ये जो लेक्चर है और इसकी नोटबुक है 02 MLP। इससे पिछली नोटबुक जो ये वाली नोटबुक थी, I can actually show you, ये वाली नोटबुक, आपने इसका जो एट the end model था ना, इसको प्लॉट करना है, इसकी एक्यूरेसी को भी और इसके लॉस को भी, ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग दोनों को ये आपने प्लॉट करना है, ठीक है। ये आपकी छोटी सी एक और असाइनमेंट है और यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ ताकि आपको याद रहे, assignment plot the training and validation accuracy loss for each epoch, ठीक है। क्योंकि ये जो कर्व्स हैं ये आपको बहुत कुछ बताती हैं, which we are going to see इंशाल्लाह in upcoming lectures as well. और ये इन्हीं की बेस पे आप ओवर फिटिंग और अंडर फिटिंग का अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, अगर क्लियर है तो please write down in the comment section, like share and subscribe ज़रूर कर दें, क्योंकि इससे कम से कम फ़ायदा हमें होता है and people can actually have a look on more diverse lectures in future. सीधा दस देना कि ज़्यादा लोग देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।